इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपना OTG केबल या फिर जो OTG कनेक्टर होता है आप अपने फ़ोन से कनेक्ट करना चाहते हैं, हो सकता है आप उसमें अपना pendrive आपने लगाया हो या फिर कोई कार्ड रीडर लगाया हो, बट वो आपको कनेक्ट होके यहाँ पर आपकी स्टोरेज में, फाइल की स्टोरेज में दिखाई नहीं देता है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से ज़रूर देखते रहिए। देखिए, ये जो फ़ोन मेरे पास है ये एम आई रेडमी का फ़ोन है। अगर आपके पास सैमसंग, वन प्लस, रियलमी या जो भी फ़ोन है उसमें ये तरीका काम करेगा, तो आप ये ध्यान से देखते रहिए। तो सबसे पहला सोल्यूशन, आपको अपने फ़ोन में, फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है, ठीक है। इसके बाद देखिए अबाउट फ़ोन में जाएं और यहाँ पर आपको अपना डेवलपर ऑप्शन इनेबल करना है। हर फ़ोन में अलग तरीके से डेवलपर ऑप्शन इनेबल होता है, तो एम आई में जिस तरीके से होता है मैं बता देता हूँ। एंड्रॉयड वर्जन आपको दिख रहा है, इस पर आपको, सॉरी, आपको M I U I version दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करते जाना है, सात बार टैप करना है, तो यहाँ पर लिख कर आ जाएगा आपको you are now a developer, ठीक है। जैसे ही लिख कर आ जाए आप यहाँ से बाहर जाएं और इसके बाद यहाँ पर एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर लें। यहाँ पर आपको दिख जाएगा डेवलपर ऑप्शंस, तो आपको इसे ओपन कर लेना है। यहाँ से ये ऑन रहेगा। तो अब यहाँ पर आपको एक चीज ढूंढनी है, ध्यान से देखिए, आपको डिफॉल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन ढूंढनी है जो नेटवर्किंग के ऑप्शन में होगा। तो थोड़ा नीचे आ जाए, देखिए आपको यहाँ पर नेटवर्किंग दिख जाएगा। सब फोन में ये होता है, बस आपको इसे ढूंढना है। तो ये देखिए डिफॉल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन, इस पर क्लिक करें और ये नो डेटा ट्रांसफ़र पे शायद होगा आपका, तो आप इसे फाइल ट्रांसफ़र, ठीक है, इस पे क्लिक करके सेट कर लें, ठीक है। अब यहाँ से आप बाहर निकल जाएं। अब आप अपने फाइल मैनेजर में जाकर देख लें जो आपका OTG केबल है वो कनेक्ट हुआ है कि नहीं आपके फ़ोन से, ठीक है। अगर अभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है तो आप ये OTG केबल या कनेक्टर है, इसे आप क्या करिए, किसी दूसरे फ़ोन में लगाकर ट्राई कीजिए कि कहीं ये तो ख़राब नहीं है, ठीक है। अगर वो दूसरे फ़ोन में चल रहा है बट आपके फ़ोन में यहाँ पर इस तरीके से नहीं चल रहा है, तो जो अब मैं तरीका बता रहा हूँ उसे फॉलो कीजिए। तो आपको अपने फ़ोन को फोर्स रीस्टार्ट करना होगा, जिससे जो भी टेम्पररी टेक्निकल बग होंगे वो सही हो जाएंगे। तो हर फ़ोन का अलग-अलग तरीका होता है फोर्स रीस्टार्ट करने का। मेरा ये एम आई का फ़ोन है तो मैं पावर बटन को करीब पंद्रह सेकेंड तक प्रेस करूंगा तो फोर्स रीस्टार्ट अपने आप हो जाएगा। तो मैं सिर्फ पावर बटन को यहाँ पर प्रेस कर लेता हूँ पंद्रह सेकेंड तक, जब तक यहाँ पर एम आई का लोगो नहीं आ जाता है।
ठीक है, ये देखिए हो गया है। अब मैं यहाँ से इसे छोड़ देता हूँ। रेडमी का लोगो आ चुका है। अब ये अपने आप रीस्टार्ट होके ऑन हो जाएगा। तो ऑन होते साथ ही देखिए यहाँ पर यूएसबी कनेक्ट मुझे दिखा दिया है। ठीक है, लेकिन बहुत से लोगों को अभी भी उनका यूएसबी नहीं दिखा रहा होगा। तो जिसको जिसको भी उनका यूएसबी कनेक्ट नहीं दिखा रहा है, यानी कि OTG केबल कनेक्ट नहीं दिखा रहा है, ये आखिरी तरीका उनको ट्राई करना है। देखिए, आप जो भी फाइल मैनेजर आपके फ़ोन में है, जो भी आप फाइल मैनेजर यूज़ करते हैं, जैसे एमआई का फाइल मैनेजर ये है, तो मैं ये वाला फाइल मैनेजर यूज़ करता हूँ। ठीक है, तो करना क्या है, मुझे फाइल मैनेजर पे लॉन्ग प्रेस करना है और ऐप इन्फो का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको स्टोरेज के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ देखिए क्लियर डेटा का ऑप्शन होगा, तो इस पे क्लिक करें, क्लियर कैच, ओके, वापस से क्लियर करें, क्लियर ऑल डेटा। कुछ भी डेटा आपका डिलीट नहीं होगा, बस आपको यहाँ पर ये करना है। ठीक है, ये करने के बाद आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पर देखिए कनेक्ट हो गया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने फाइल मैनेजर ओपन किया तो यहाँ पर यूएसबी स्टोरेज दिखा रही है और ये देखिए मेरी ये यूएसबी स्टोरेज है, इसमें मैंने सिर्फ इमेजेस रखी हैं तो वो यहाँ पर सारी शो हो गई है। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।